नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम प्रतिशत निकालना सीखेंगे। किसी भी नंबर का pratishat Kaise nikaalte hain, कोई भी नंबर दिया रहे तो उसको प्रतिशत में कैसे कन्वर्ट करते हैं ना, आज के इस वीडियो में हम काफ़ी आसान तरीका सीखेंगे। और इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपसे वादा करता हूं कि आप इस तरह के यानी किसी भी प्रतिशत के क्वेश्चन को काफ़ी आसान तरीका से सॉल्व करेंगे, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपको बिल्कुल जीरो लेवल से और बिल्कुल ही आसान तरीका बताया जाएगा। तो देखिए हम क्या सीख रहे हैं, प्रतिशत। तो प्रतिशत कैसे लिखते हैं, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं प्रतिशत। क्या लिखते हैं, प्रतिशत। ये है हमारा प्रतिशत। जब इसका संधि विच्छेद करेंगे ना तो आपका हो जाएगा यहाँ पर प्रति और प्लस में हो जाएगा यहाँ पर क्या, शत। प्रति प्लस शत होगा। तो देखिए यहाँ पर जो प्रति है ना, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है प्रत्येक। क्या होता है, प्रत्येक। और यहाँ पर प्लस है तो प्लस, और शत का मतलब होता है सौ। शत का मतलब क्या होता है, सौ। देखिए प्रत्येक संख्या के बाटा में हमको सौ लिखना है, यही होता है प्रतिशत का मतलब। बस आप इतना समझ लीजिए कि जिस भी संख्या के साथ प्रतिशत लगा है, इसका मतलब क्या है कि संख्या के बाटा में सौ कब लगाएंगे, जब इस प्रतिशत के चिन्ह को हटाएंगे। देखिए मान लीजिए कि यहाँ पर आपका यहाँ पर लिखा रहा है मान लीजिए दो परसेंट, तो इसका बराबर क्या हो जाएगा, तो इसके बराबर हम लिखेंगे दो बटा सौ। यहाँ पर है वन परसेंट, तो इसके बराबर क्या है, वन बाई सौ। यहाँ पर है आपका तेरह परसेंट, तो इसके बराबर में क्या है, तेरह और बाटा में सौ। देखिए मैंने क्या आपको समझाया कि इस प्रतिशत के चिन्ह को हटाना है और इस तेरह के बाटा में आपको सौ लगाना है, किसके बदले, इस प्रतिशत के चिन्ह के बदले। समझ रहे हैं ना, यही मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो आइए अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि चार सौ सत्तर का बारह परसेंट कितना होगा। तो देखिए चार सौ सत्तर है ना, तो हम यहाँ पर लिखेंगे चार सौ सत्तर। देखिए यहाँ पर क्या है, का, तो जहाँ भी math में का देखे ना, इसका मतलब होता है गुना, यानी जहाँ भी का है वहाँ पर हम गुना का यूज करेंगे। उसके बाद क्या है, बारह है तो बारह लिखेंगे और इस प्रतिशत के चिन्ह के बदले बारह के बटे में सौ लगाएंगे, यानी यहाँ पर हम सौ लिखेंगे। अब देखिए एक जीरो से ये वाला एक जीरो कट जाएगा, कट गया ना। अब देखिए यहाँ पर आपका फोर्टी सेवन है, गुना में क्या है, बारह है और बाटा में क्या है, यहाँ पर दस है। अब देखिए सैंतालीस का गुना करना है बारह में, तो कितना होगा, देखिए बारह गुना करेंगे सात में तो बारह सत्ते के चौरासी का चार और आपका हासिल हो जाएगा यहाँ पर आठ, आठ हो जाएगा ना। अब देखिए बारह गुना करेंगे चार में तो बारह चौक अड़तालीस और अड़तालीस में आठ हासिल जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा यहाँ पर छप्पन, छप्पन हो जाएगा। बाटा में दस है तो बाटा में दस। अब देखिए पाँच सौ चौंसठ में आपको दस से भाग करना है तो कितना जगह देखिए एक पर कितना जीरो है, एक जीरो है ना, तो नियम होता है कि ऊपर वाला नंबर आपको लिख देना है, और देखिए नीचे में एक पर जीरो कितना है तो यही ना एक जीरो है, तो इस नंबर में दाहिने तरफ से एक अंक छोड़ के यहाँ पर आपको दशमलव लगा देना है, यानी यहाँ पर आपका छप्पन दशमलव चार ये हो जाएगा आपका चार सौ सत्तर का बारह परसेंट यहाँ पर नंबर है। अगर चार सौ सत्तर रुपये है तो यहाँ पर आपका छप्पन रुपये और पॉइंट का राइट में जो होता है पैसा होता है, तो छप्पन रुपये चार पैसा या पॉइंट के बाद हम यहाँ पर जीरो भी लगा सकते हैं, यानी छप्पन रुपये चालीस पैसा आपका चार सौ सत्तर रुपये का बारह परसेंट रुपये होगा। तो अब आइए सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करना सीखते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है कि आपको बीस हज़ार का तेरह परसेंट कितना होगा निकालना है। तो सबसे पहले क्या है, बीस हज़ार है तो हम यहाँ पर लिखेंगे बीस हज़ार, उसके बाद का है तो का का मतलब होता है गुना, तेरह है तो तेरह लिखेंगे और प्रतिशत के बदले में यहाँ पर बाटा में सौ लगाएंगे। दो जीरो से दो जीरो काटेंगे, एक से भाग करेंगे तेरह में तो आपका हो जाएगा तेरह, गुना है तो गुना, यहाँ पर आपका दो सौ बच गया है तो यहाँ पर हम दो सौ लिखेंगे। देखिए सिंपल सा, तेरह गुना करेंगे जीरो में तो आपका जीरो, तेरह गुना करेंगे जीरो में तो आपका जीरो, और तेरह का गुना करेंगे दो में तो तेरह दूनी हो जाएगा छब्बीस, यानी दो हज़ार छः सौ रुपये ये हो गया इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको प्रतिशत निकालना समझ में आ गया होगा और इसी तरीका से आप कोई भी प्रतिशत का क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आपकी जो भी math की तैयारी हमेशा चलती रहेगी और आपका math आने वाले समय के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग और काफ़ी मजबूत हो जाएगा।